Assalamu alaikum and welcome in study corner NF. तो कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. तो जैसे कि इससे पहले की वीडियो में हमने जॉन Milton की जर्नल इंट्रोडक्शन और उसका जर्नल इंट्रोडक्शन का उसका वर्क जो है हमने डिस्कस किया था, तो वो जो वीडियो है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में हम जॉन Milton की एज को डिस्कस करने वाले हैं, जिसे हम puritan age भी कहते हैं। आज के इस वीडियो में हम जॉन Milton की सारी एज को करेंगे। इसके अंदर इसके रिलीजियस, पॉलिटिकल, socio-political जितने भी चेंजेस है उसके बारे में बात होगी। इसके अलावा इसके literature के बारे में बात होगी और इसकी सारी एज के बारे में, इसके जैकोबिन, कैल्विन और जो है इसके प्यूरिटनिज्म के बारे में, इसकी प्यूरिटन मूवमेंट के बारे में जो है आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले like my video, subscribe my channel, press the bell icon button ताकि इस तरह की जो भी वीडियोज़ है वो आप तक पहुंच जाएँ। तो आइए आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं विद जॉन Milton एज और puritan age के साथ। John Milton, the most remarkable figure of seventeen century. John Milton जिस सेंचुरी में, जिस एरा में रहता था, उस एरा को हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश literature में puritan age के नेम से जाना जाता है। Puritan age which is filled with the political and religious strife, civil war and triumph of Puritanism and restoration. अब प्यूरिटन यहाँ पर मस, आ, आता है कि प्यूरिटन है क्या, puritan age हम कहते किसे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है आपको आ, जो है डिटेल देते हैं कि प्यूरिटनिज्म कहते किसे हैं। असल में प्यूरिटनिज्म जो है सेवनटीन सेंचुरी की एक ऐसी मूवमेंट है जिसके अंदर puritans का जो है वो अराइजमेंट हुई थी। Puritans कौन से होते हैं? प्योरिफ प्योरिटन मतलब प्योर, मतलब प्योर रिलीजन। ये एक ऐसी मूवमेंट थी जिसके अंदर puritans जो थे वो चाहते थे कि हम पूरे इंग्लैंड के चर्चेस को जो है वो वो रिफॉर्म करें, उनको जो है प्योर करें, उनके अंदर जितनी भी रिलीजियस मूवमेंट है उनको प्योर करें और उधर जितना भी रोमन का जितना भी इन्फ्लुएंस है उन चर्चेस के ऊपर, जो कैथोलिक्स का, रोमन्स का जितना भी इन्फ्लुएंस है उन सबको हटाकर जो है हम लोग वहाँ पर प्योर जो है रिलीजन वहाँ पर जो है प्रोड्यूस करें। और इसके अलावा जो है इसका मेन मोटिव ये था कि वहाँ के जितने भी नॉर्म्स हैं वो सारे के सारे रूल्स, नॉर्म्स, हर चीज़ जो है वो अकॉर्डिंग टू बाइबल होनी चाहिए। तो ये थे प्यूरिटन, प्यूरिटनिज्म मूवमेंट और जो इनको फॉलोअर्स थे, जो इनको फॉलो करते थे इस मूवमेंट को, उसे हम प्यूरिटन कहते हैं। तो ये सेवनटीन सेंचुरी के अंदर मतलब Milton age के अंदर जो है इनकी अराइजमेंट हुई और इसलिए हम इसे puritan age भी कहते हैं, जो कि full of political religious strife से जो है फिल है। इसके अंदर सिविल वॉर हुई थी और मैं इसको आगे आपको बताती हूँ कि सिविल वॉर किसे कहते हैं। और इसके अलावा इसके अंदर प्यूरिटनिज्म और रेस्टोरेशन भी हुई थी। अब क्या था कि इस पीरियड, ये पीरियड जो है इसके अंदर लिटरेरी फैशंस जो हैं उनकी रैपिडली और रेडिकली चेंजिंग आई थी उसके अंदर। और अगर हम इस इन शॉर्ट कहें तो इसे हम एज ऑफ ट्रांजिशन भी कहते हैं।
इसमें क्या था कि इसके अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा जो है वो मेटाफिज़िकल पोइट्स जो है उनकी अराइजमेंट हुई थी और दूसरे पोइट्स जिस तरह के स्पेंसर जो हैं उनकी भी इसके अंदर राइजमेंट हुई थी। Puritan age जो है उसे हम सेकंड ग्रेटेस्ट रेनेसा कहते हैं। इससे पहले एलिजाबेथन एज के अंदर हम रेनेसा पढ़ते हैं और इसे puritan age को हम सेकंड ग्रेटेस्ट रेनेसा भी कहते हैं। ये इस एज को हम दो टू क्लासेस में डिवाइड कर देते हैं, जिसके अंदर इस, इसका आ जाता है हमारे पास जैकोबिन पीरियड जो कि रूल करता था जेम्स वन और कैरोलिन पीरियड जो कि रूल करता था चार्ल्स वन। अब ये जो ये जो दो जो थे यहाँ पर ग्रुप जैकोबिन पीरियड और कैरोलिन पीरियड, इसे हम कहते हैं सिविल वॉर। मतलब सिविल वॉर हुई थी जिसके अंदर ये दो जो थे इन्होंने जो है इनकी जो है फाइट हुई थी और उसके बाद जो है इसकी जो है इसलिए हम इसे जो है जैकोबिन पीरियड या फिर कैरोलिन पीरियड भी कहते हैं। तो जैकोबिन पीरियड जो है उससे चार्ल्स वन जो जेम्स वन जो है वो रूल करता था और कैरोलिन पीरियड को चार्ल्स वन जो है वो रूल करता था। अब puritan कौन थे? Puritan was a group of English reform Protestant. Puritan जो थे वो एक इंग्लिश रिफॉर्म प्रोटेस्टेंट थे जो कि प्योरीफाई करना चाहते थे चर्च को इंग्लैंड के, और उधर से सारा जो रोमन कैथोलिज्म का जितना भी इन्फ्लुएंस था उसे जो है वो हटाना चाहते थे। इनका जितना भी फोकस होता था वो उनका बाइबल के ऊपर होता था कि अकॉर्डिंग टू बाइबल जो इनकी जितनी भी प्रैक्टिसेस हों, रिलीजियस प्रैक्टिसेस उसकी अकॉर्डिंग टू बाइबल हों। और इसके अंदर इन्होंने काफ़ी ज़्यादा पोइट्रीज़ जो हैं वो इस एज में इन्होंने puritan age में काफ़ी ज़्यादा पोइट्रीज़ लिखी थी। और इनका मेन एम ही यह ये था लिखने का कि उसके अंदर हम लोग जो हैं वो रिलीजियस के अकॉर्डिंग जितनी भी चीज़ें उनसे अवेयर करें लोगों को। तो ये इसके अंदर जो है इनके फिक्शंस, ड्रामास जो थे इस एज में उसके अंदर जो है इसकी स्पिरिचुअल इंस्ट्रक्शन दी गई थी। और ये जो puritans थे ये बिलीव करते थे कि God is powerful and and knowing present everywhere, और वो जानते थे कि गॉड जो है वो हर जगह जो है वो मौजूद है। इसलिए जो है ये चाहते थे कि हम पूरा जो पूरा का पूरा जो इंग्लैंड है उसे हम प्योरीफाई कर दें और उसको जो बाइबल के अकॉर्डिंग करें। और ये जो मूवमेंट थी, ये जो मूवमेंट थी प्योरिटनिज्म, ये एक इतनी हार्ड स्ट्रिफ्ट टाइप मूवमेंट थी जिसके अंदर सब चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा नैरो माइंडेड लोग थे। उसके अंदर हर चीज़ जो थी वो अकॉर्डिंग टू रिलीजियस थी। इवन इसके अंदर जो थिएटर्स वगैरह थे वो भी जो हैं उनको जो है बंद कर दिया था। और यहाँ इसके अंदर सिर्फ जो है रिलीजियस मूवमेंट जो है वो स्टार्ट की गई थी और बहुत ज़्यादा हार्ड टाइप की ये मूवमेंट हुआ करती थी। इसके अलावा जो है ये पीरियड जो था वो प्रोज के अंदर बहुत ज़्यादा रिच था और जॉन Milton जो है वो इस इस puritan age का जो है एक रिमार्केबल और एक जो है रिप्रेजेंटेटिव है। ये तो ये थी इसका इंट्रोडक्शन कि हम प्योरिटनिज्म और puritan age किसे कहते हैं। अब हम आते हैं इसकी position of women in this age. इस एज के अंदर वुमेंस की क्या पोजीशन थी उसको हम देखते हैं। अकॉर्डिंग टू पैराडाइज लॉस्ट, जो कि इस इस एज की बहुत ही फेमस जो है पोएम है पैराडाइज लॉस्ट, उसके अंदर जो है रोल ऑफ वुमेन के ऊपर प्रॉपरली फोकस किया गया है। इसकी बुक नंबर फोर के अंदर जो है क्लियरली ये बताया गया है कि man and womens are is not equal. ठीक है, इसके अंदर फोर में बताया गया कि man and women does not think that man and women are equal and identify man as a man mass of women. ये इसके अंदर इस पूरी बुक के अंदर ये बताया गया था कि मर्द और औरत जो है वो एक नहीं है, इनका इक्वल जो है, इनका कोई भी जो है बराबरी नहीं है और जो है वुमेन जो है वो हमेशा मैन से इन्फीरियर रहती है। और इनका ये मानना था, इनका ये बिलीव था कि कि जो वाइफ्स हैं वो अपने हस्बैंड के सब सब सर्वेंट होती हैं और इसके अंदर जो है गॉड की जो है इम्पोर्टेंस ऑफ ओबीडियंस जो है वो भी जो है वो शो होती है। तो ये जो प्यूरिटन स्ट्रगल है फॉर द राइटियस और the liberty, Puritan was the name given to people. जो प्यूरिटन है वो एक ऐसा नाम है जो लोगों को क्या दिया गया है, वो लोग जो कि एडवोकेट करें और जो वर्शिप है और जो चर्चेस को जो रिफॉर्म करें, उन्हें हम कहते हैं कि ये प्यूरिटन हैं। अब हम आ जाते हैं इसके socio-political background की तरफ कि सोशली और पॉलिटिकली इसका बैकग्राउंड कैसा था। At that time of great political and social upheaval in England, इस टाइम पर क्या होता कि पॉलिटिकल और सोशली जो है यहाँ पर बहुत ज़्यादा अपहीवल हुई थी यहाँ पर इंग्लैंड के अंदर। सेवनटीन सेंचुरी के अंदर क्या हुआ था, इसे हम एज ऑफ रेवोल्यूशन भी कहते हैं क्योंकि इसके अंदर रेवोल्यूशनरी इसके अराइजमेंट हुई थी टू ग्रुप्स की, इसमें प्योरिटिज़म की अराइजमेंट हुई थी। इसके अंदर लोगों के अंदर क्वेश्चनिंग पैदा हुई थी कि वो अपने जो है रिलीजन के अकॉर्डिंग अपने चर्चेस के जो है ख़िलाफ़ जो अगेंस्ट जो है वो क्वेश्चन कर सकें। तो यहाँ इसे हम एज ऑफ रेवोल्यूशन भी कहते हैं। इसमें जो है पावर और सोसाइटी के स्ट्रक्चर को लेकर बहुत ज़्यादा चेंजेस आई थी। इसके अंदर एब्सोल्यूट मोनार्की से कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की की तरफ जो है वो शिफ्टमेंट शिफ्ट हुई थी। उसके अलावा इसके अंदर प्योरिटनिज्म की जो है राइज राइजमेंट हुई थी और इसके अंदर इंग्लिश जो सिविल वॉर जिसका मैंने आपको बताया कि वो जो है इसके अंदर आई थी। उसके अलावा ये जो चार्ल्स वन है जो है इसका कैरोलिन पीरियड का, उसने उसकी उसने जो है इस एज के अंदर जो है इस पार्लियामेंट में जो है इसने इश्यूज़ को जो है वो रिज़ॉल्व किया था, जिस तरह की ट्रांसलेशन, रिलीजियस पॉलिसीज़ और इसके अंदर सिविल वॉर की आउटब्रेक हुई थी। जब सिविल वॉर की इसके अंदर आउटब्रेक हुई थी तो क्या हुआ था कि उसकी आउटब्रेक के बाद थिएटर्स वगैरह जो है वो क्लोज़ कर दिए गए, क्योंकि इनका मानना था कि थिएटर्स वगैरह जो हैं वो इमोरल है, डिप्रेव्ड है और इन, ये इनका जो है अच्छा इन्फ्लुएंस नहीं पड़ता है। तो इसलिए इनके इसमें जब आउटब्रेक हुई थी सिविल वॉर की 1642 के अंदर, तो इसके अंदर क्या हुआ था कि उनको बंद कर दिया गया था। और और द प्यूरिटन सपोर्टर जो थे ओलिवर क्रॉमवेल जो है, उन्होंने रॉयलिस्ट जो थे वहाँ के जो रॉयलिस्ट थे उनको जो है डिफीट किया था और उसके बाद चार्ल्स वन जो है वो वहाँ का जो है बन गया था king. Milton was a vocal supporter of Puritan. Milton खुद जो था वो खुद भी प्यूरिटन का सपोर्टर था और जिसकी वजह से जो है उसने सिविल सिविल सर्वेंट भी उसे जो है बनाया गया था। इस, ये सारी इसकी डिटेल जो है वो प्रीवियस वीडियो में है कि इसे जो है Milton को जो है वो सिविल सर्वेंट बनाया गया था। अंडर the कॉम्सवेल उसके अंडर जो है इसे बनाया गया था गवर्नमेंट के। और जो है इसके बाद जो है ये एडवोकेट भी था, जिसे हम एडवोकेट ऑफ फ्री स्पीच कहते हैं, and the right of individual which is express in famous pamphlet Areopagitica publish in 1644। ये जितनी भी बात है फ्री स्पीच की, इंडिविजुअल की और फेमस पम्फलेट की और ये एरोपेगेटिका जो इसका मोस्ट फेमस वर्क जो पब्लिश हुआ था, ये सारा जो है डिटेल में आपको जो है वो प्रीवियस वीडियो में जो है मैं आपको इसकी लिंक जो है वो मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आपको जो है इसकी सारी जो है वो डिटेल मिल जाएगी। नेक्स्ट हम आते हैं इसके सोशल चेंजेस की तरफ। सोशली क्या हुआ था कि इंग्लैंड के अंदर जो है वो मर्चेंट क्लास का जो है राइजमेंट हुई थी। इसके अलावा जो है वहाँ पर साइंटिफिक इंक्वायरी की अराइजमेंट हुई थी। Milton खुद भी जो था वो इस चेंजिंग इस चेंजिंग सोसाइटी का एक प्रोडक्ट था, जिसने जो है जो Milton जो है वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन से जो है वो पढ़ा था। तो इसके अंदर क्या हुआ था कि ये भी एक जो है, है मतलब एक इस चेंजिंग सोसाइटी का एक प्रोडक्ट था। इसके अलावा इसके जो ideas, power of religion and individual rights जो थे वो इसके अंदर उसको रीडिफाइन किया गया इस एज के अंदर, और इनकी जो थीम्स थी वो रिफ्लेक्ट होती है इनकी राइटिंग के अंदर। मतलब इसकी जितनी भी राइटिंग है इस एज की उसके अंदर इन सब चीज़ों के बारे में, इंडिविजुअलिटी के बारे में, पावर के बारे में, रिलीजियस के बारे में, राइट्स के बारे में जो है इस चीज़ में लिखा जाता है। तो, तो अगर हम सोशली चेंजेस की बात की जाए तो सोशली जो है इसके अंदर ये चेंजेस आई थी कि इसके अंदर ग्रोथ ऑफ मर्चेंट क्लास हुई थी और इसके अंदर साइंटिफिक इंक्वायरी की जो है वो अराइजमेंट जो है वो हुई थी। इसके अलावा अगर हम सोशल के चेंजेस के ऊपर आएँ तो, तो रिलीजियस की अगर बात की जाए तो रिलीजियस में, रिलीजन में हमारे पास आपको पता है कि यहाँ पर प्यूरिटनिज्म की जो है वो अराइजमेंट हुई थी। उसके अलावा जो है इसमें मिडिल क्लास लोग जो थे उन्हें जो है रिलीजियस माइंडेड, मतलब इनके जब प्यूरिटनिज्म की जब यहाँ पर अराइजमेंट हुई तो यहाँ पर क्या हुआ कि मिडिल क्लास लोग जो वहाँ के थे इंग्लैंड के, उनके अंदर रिलीज वो रिलीजियन माइंडेड हो गए, उनके अंदर रिलीजन की जो है वो काफ़ी ज़्यादा अवेयरनेस आई, उनके अंदर जो है वो क्या हुआ कि उनके अंदर क्वेश्चन की अराइजमेंट हुई, वो अपने रिलीजन को लेकर क्वेश्चन कर सकते थे। अब उनके अंदर क्वेश्चन करने की जो है वो सलाहियत पैदा हुई इस राइज ऑफ प्यूरिटनिज्म से। और इट प्रोड्यूस द नोबल, ये जो प्यूरिटनिज्म जो मूवमेंट थी ये एक नोबल मूवमेंट थी, बट ये एक stern hard type of character जो इसके अंदर प्रोड्यूस हुए, मतलब इसके अंदर जो जितने भी करेक्टर थे, लोग थे, वो हार्ड टाइप थे, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे और इनको कहते थे कि ये भाई ब्रॉड और नैरो माइंडेड रिलीजन के लोग हैं। और जो है इनका एम और उसकी डेस्टिनी क्या होती थी, जस्ट जो होती थी कि हम प्योरीफाई करें रिलीजन को और जो है हम अकॉर्डिंग टू बाइबल जो है उसे फॉलो करें। और इसके रिज़ल्ट में क्या हुआ कि It looked askance at art. Since human culture, जब ह्यूमन कल्चर से लेकर whatever else makes life sweet and beautiful, कोई भी चीज़ जो लाइफ को स्वीट और ब्यूटीफुल बनाती है उसके जो है अकॉर्डिंग जो है इन चीज़ों को देखा गया। और it was therefore fatal to literature, ये literature के लिए बहुत ज़्यादा फटाल जो है वो प्रूव हुआ गया। इन पोएट्री टू, पोएट्री के अंदर भी जो है वो क्या था कि रिलीजन की जो है बहुत ज़्यादा अपर मोस्ट इन्फ्लुएंस आया। मतलब इसकी हर एक पोएट्री के अंदर जो है जिस तरह पैराडाइज लॉस्ट है, पैराडाइज रीगेन है, एरोपेगेटिका है, और जितनी भी दूसरी जो है the doctrine and the discipline of divorce और सैमसन अगोनिस्ट, इन सब के अंदर जब जितनी भी आप इस एज की पोएट्रीज़ को रीड आउट करेंगे उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ रिलीजन की बात की गई, क्योंकि ये पूरी की पूरी जो एज थी ये रिलीजन से रिलेटेड थी। इसके अंदर जो है most importantly the metaphysical poet were, जो मेटाफिजिकल पोएट्स हैं उनकी अराइजमेंट हुई। और मेटाफिजिकल पोएट्स कौन थे? वो जो थे वो रिलीजियस थे और मिस्ट्रिकल केस ऑफ माइंड, उसके अंदर मिस्ट्रिकल रिलीजियस जो है वो मेटाफिजिकल के अंदर बात की गई है। मेटाफिजिकली जो है मैं आपको अलग से इसकी वीडियो जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको मेटाफिजिकल का पोएट और मेटाफिजिकल की पोएट्री दोनों के बारे में आपको डिटेल में मैं आपको डिस्कस करूँगी। तो आप जो है मेरे साथ जुड़े रहिए और जो है मैं आपको मेटाफिजिकल के बारे में भी बहुत सी जानकारी जो है इसी, इसकी अगली वीडियो में जो मैं आपको दूँगी। इसके अलावा जो है इसके अंदर सिग्निफिकेंट रिलीजियस शिफ्टमेंट हुई, जैसा कि इस्टेब्लिशमेंट हुई, जैसे एंग्लिकन चर्च, वहाँ का जो एंग्लिकन चर्च था इंग्लैंड का वो कन्वर्ट हुआ प्यूरिटनिज्म में, जो कि मूवमेंट थी वहाँ की, जिसके अंदर सिंप्लिसिटी थी और स्ट्रिक्ट अडहेरेंस था टू द बाइबलिकल टीचिंग, मतलब इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ बाइबलिकल टीचिंग के बारे में बात की जाती थी। तो ये एंग्लिकन चर्च से प्यूरिटनिज्म चर्च की जो है शिफ्टमेंट जो है ये बहुत बड़ा इसका फीचर है। प्यूरिटनिज्म जो है वो एक ऐसी अथॉरिटी थी जो कि चर्च ऑफ इंग्लैंड जो है उसको चैलेंज करती थी और उन्हें जो है मोर पर्सनल और डायरेक्ट रिलेशनशिप विद गॉड, मतलब वो बताती थी कि हमारा जो है डायरेक्ट जो है रिलेशन, मतलब कोई भी आप इनडायरेक्ट वे यूज़ ना करो, आप डायरेक्ट रिलेशनशिप रखो गॉड के साथ। उसके अलावा क्या था कि Milton जो था वो डीपली रिलीजियस मैन था, क्योंकि Milton जो था वो खुद जो है वो वो था प्रोटेस्टेंट था, प्यूरिटनिज्म था, प्यूरिटन था, तो वो एक डीपली रिलीजियस माइंडेड मैन था जो कि प्यूरिटनिज्म से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था। और वो एक वो ग्रू अप हुआ as a Protestant house and family, वो एक प्रोटेस्टेंट फैमिली के अंदर जो है वो पला बड़ा और वो प्यूरिटन मूवमेंट में भी इन्वॉल्व था। एज अ यंग मैन, जब यंग मैन था तो Milton जो था उसने रिचुअल्स और हेरिकरी को रिजेक्ट, जो एंग्लिकन, यहाँ पर दो चर्चेज है, एंग्लिकन और प्यूरिटनिज्म, तो एंग्लिकन चर्च जो है उसको इंग्लैंड में जो एंग्लिकन चर्च था उसको इसने रिजेक्ट किया। क्यों? क्योंकि ये प्यूरिटन था और ये अगेंस्ट था एंग्लिकन चर्च के, तो इसने एंग्लिकन चर्च को जो है वो जो है उसको रिजेक्ट किया, उसके कल्चरल को, उसके नॉर्म्स को, उसके रिचुअल्स को, और जो है ये प्यूरिटनिज्म की तरफ जो है वो आया। उसको ये बिलीव था कि हर इंडिविजुअल, हर एक इंडिविजुअल जो है वो should be free to interpret the Bible, वो फ्री होना चाहिए कि वो बाइबल को किसी भी तरीके से जो है वो पढ़े और उससे जो है कम्युनिकेट करे बाइबल से और वो डायरेक्ट जो है उनकी उसकी कन्वर्सेशन और डायरेक्ट उसका रिलेशनशिप हो विथ गॉड के साथ। तो इसका ये बिलीफ हुआ करता था। इसके जितने भी बिलीफ हैं वो सारे इसकी पोइट्री के अंदर रिफ्लेक्ट होते हैं। पर्टिकुलरली इसकी एपिक पोएम है पैराडाइज लॉस्ट, जिसे मैंने आपको बताया था पैराडाइज लॉस्ट जो कि एक रिलीजियस और एक एपिक पोएम है जो कि डील करती है। इसके अंदर जो है जो थीम्स हैं वो सिन रिडेम्पशंस के बारे में, नेचर ऑफ गॉड के बारे में है, पनिशमेंट के बारे में है। इन सब चीज़ों से जो है ये जो है रिलेट करती है। इसमें ये चीज़ें जो इसकी ये थीम्स हैं तो इसलिए इसे जो है हम एपिक पोएम और रिलीजियस पोएम भी कहते हैं जो Milton ने लिखी थी। इस पोएम के अंदर क्या था, Milton जो है उसकी उसने अपनी बाइबलिकल स्टोरी जो है वो बताई गई है कि किस तरीके से जो है मैन जो है उसका उसका फॉल फॉल होता है, फॉल एंड डाउन, वो किस तरीके से गिरता है from the garden of Eden. और इसके अंदर जो है portraying the Adam and Eve as a tragic figure, इसके अंदर आदम और एव को जो है एज अ ट्रेजिक फिगर जो है वो बताया गया है, इसको पोर्ट्रे किया गया है वाज़ेह तौर पे। और जो है इसके अंदर जो है काफ़ी कंसिक्वेंसेस है डिसओबीडियंस टू गॉड। तो ये जो है ये है इसका जो है रिलीजियस रिलीजियस के बारे में कि इसके अंदर रिलीजन की किस तरीके से इसका इन्फ्लुएंस पड़ता है। तो ये था इसका रिलीजन के बारे में। अब हम आते हैं इसके literature के बारे में कि literature का इस पर क्या इसके इस एज का literature था वो किस तरीके का और किस तरह का था। Literature of Puritan age, literature of Puritan age जो था वो क्या था, Puritan का बिलीफ होता था कि life simplicity of life, life की सिंप्लिसिटी पर जो है Puritan का यकीन होता था कि लाइफ जो है वो सिंप्लिसिटी के साथ जो है वो स्पेंड की जाए। तो उन्होंने जो है इस एज के अंदर जो है सोनेट्स जो थे उसे डिसअप्रूव किया था और जो पोइट्री जो थी वो जो है लव ऑफ पोइट्री जो थी वो राइट की गई थी इन प्रीशियस पीरियड। इस इस पीरियड के अंदर हम देखते हैं कि रोमांटिक पोइट्री जो है, रोमांटिक ऑर्डर जो है वो फाउंड नहीं होता। इससे पहले अगर हम देखें तो एंग्लो सैक्सन, एंग्लो नॉर्मन जो पीरियड्स थे और जो इसके अलावा एलिजाबेथन थे, उनके अंदर क्या था कि लव जो है रोमांटिक पोइट्री और लव पोइट्री जो है उसकी कहीं ना कहीं जो है वो वहाँ पर अराइजमेंट हुई थी ड्यू टू फ्रेंच इन्फ्लुएंस। क्योंकि पहले जो था एंग्लो सैक्सन और एंग्लो नॉर्मन्स के दौर में क्या होता था कि वहाँ पर फ्रेंच का काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता था इंग्लैंड के अंदर। तो वहाँ पर क्या हुआ था कि फ्रेंच की वजह से जो है वहाँ पर रोमांटिक पोइट्री जो है काफ़ी उसका जो है वो इन्वॉल्वमेंट हमें नज़र आती है। लेकिन जब प्यूरिटनिज्म आई तो यहाँ पर क्या हुआ कि हर चीज़ रिलीजियस थी, तो यहाँ पर हर चीज़ हर पोइट्री जो थी वो अकॉर्डिंग टू रिलीजियस लिखी जाती थी और इसमें जो है रोमांटिक जो ऑर्डर था वो यहाँ पर नहीं मिलता है। इस एज के अंदर जो है थे है वो मेनली जो है वो पोइट्री का पीरियड है। इसके अंदर पोइट्री जो है वो इसकी अराइजमेंट होती है। इसमें आपको जितना भी वर्क मिलेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो पोइट्री का आपको इसके अंदर मिलेगा। ये जो एज थी ये एक ऐसी एज है जिसके अंदर जो है सैडनेस, ये ये एज ऑफ सैडनेस भी हम इसे कह सकते हैं, इसे हम एज ऑफ सैडनेस भी कहते हैं। और जो है इसके अंदर जो है जो चीज़ें लिखी गई वो रिलीजियस वर्ड्स लिखे गए, थियोलॉजिकल ट्रैक्ट लिखे गए और पॉलिटिकल ट्रीटीज़ जो है वो हमें बहुत ज़्यादा तादाद में मिलती हैं। According to Richard Green, Richard Green जो है इसके according England became people of book and that book we was Bible. अब कहता है ग्रीन जो है वो कहता है कि उस टाइम जो इंग्लैंड जो है puritan age में जो इंग्लैंड है वो क्या है कि वो एक बुक बन गया है, लोगों की एक बुक बन गई है जिसे हम बुक ऑफ बाइबल भी कहते हैं, क्योंकि ये पूरी की पूरी जो इंग्लैंड है उसे जो है ये बाइबल के अकॉर्डिंग जो है वो करना चाहते थे, तो इससे हम इसलिए इसने ये एक स्टेटमेंट दे दी थी। इसके अलावा जो है इसके अंदर जब मैंने आपको बताया कि जब इसके अंदर आउटब्रेक हुई सिविल वॉर की तो क्या हुआ कि इसमें थिएटर्स जो थे वो बंद हो गए, क्योंकि ये कंसिडर करते थे आ, कौन puritans Puritan कंसिडर करते थे कि थिएटर्स जो हैं वो इमोरल हैं और डिप्रेव्ड है, मतलब ये इमोरल हैं, ये बिल्कुल ठीक नहीं है और उनको जो है बंद कर दिया गया इनको। उसके अलावा जो है इसके अंदर जो है लिटरेरी जो है काफ़ी ज़्यादा जो है चेंजेस आई, कल्चरली इसके काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आई। इसके अलावा इसके अंदर जो है metaphysical poetry, cavalier poetry, restoration dramas, prose, fiction, epic poetry जैसी जो चीज़ें हैं वो इसके अंदर जो है राइज हुई। अब यहाँ पर मेटाफिजिकल पोएट्री की बात अगर की जाए तो मेटाफिजिकल पोएट्री जो है वो फ्लोरिश सेवनटीन सेंचुरी में हुई थी, मतलब puritan age में हुई थी। मेटाफिजिकल की जो पोएट्री है वो करेक्टराइज्ड की जाती है एक कॉम्प्लेक्स जिसके अंदर मेटाफर्स और जो है वर्डली वर्ड प्ले जो है वो हैं, और इसके अंदर जो थीम्स हैं वो फिलोसॉफिकल हैं, और इसकी जो फिगर हैं वो हैं जॉन डन और जॉर्ज हर्बर्ट। ये दो जो हैं इसके मेटाफिजिकल पोएट हैं, बहुत ज़्यादा फेमस। मेटाफिजिकल पोएट्री के ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी। तो यहाँ पर जो मेटाफिजिकल पोएट्री है वो भी सेवनटीन सेंचुरी के अंदर जो है वो आई। इसके अलावा इसमें कैवेलियर पोएट्री जो है ये एक ऐसी पोएट्री है जो कि light hearted playful style of poetry है जो कि सेवेंथ सेंचुरी के मिड में जो है वो इमर्ज हुई। इसके अंदर एलिगेंट लैंग्वेज हो है, विट है, और जो है ये कंट्री लव के ऊपर जो है वो बेस करती है। इसके जो पोएट हैं वो हैं रिचर्ड लवलेस, रॉबर्ट हैरिक। ये दो जो हैं इसके काफ़ी ज़्यादा जो हैं फेमस पोएट हैं। They celebrate the pleasure of life and rejected the strict modernism of the Puritan. ये जो कैवेलियर पोएट्री थी इसके अंदर प्यूरिटनिज्म को काफ़ी ज़्यादा जो है वो रिजेक्ट किया गया, जो स्ट्रिक्ट उसके उसके जो जितने भी कल्चर थे, नॉर्म्स थे उनको जो है किया गया रिजेक्ट, और जो है ये इस पोएट्री के अंदर जो है वो लाइफ और प्लेजर के बारे में जो है वो बताया गया। Then restoration drama after English civil war, civil war के बाद जब मोनार्की रिस्टोर हुई और थिएटर जो थे वो दोबारा से खुले तो वहाँ पर रिस्टोरेशन ड्रामा जो है वो बनाए गए, जिसके अंदर humour, sexual sexual इनिकल and satirical.
सोशल वॉमेंट्री जो है इसमें डेवलप हुई। इसके अलावा प्रोज फिक्शन की बात की जाए तो यहाँ इसके अंदर जो है प्रोज फिक्शन में इस एज में इमरजेंस ऑफ नॉवल आया, नॉवल के इमरजेंस हुई। असल में तो नॉवल की जो इमरजेंस है वो एटीन सेंचुरी में आती है, लेकिन नॉवल अगर हम बैकग्राउंड इसका देखें तो ये पिछले भी मतलब सेवनटीन सेंचुरी में भी इमरजेंस ऑफ नॉवल आया है। इसके अलावा आप एपिक पोएट्री की बात की जाए तो इसके फेमस जो वर्क हैं एपिक पोएट्री के वो एडवर्ड स्पेंसर है। इसके अलावा इसका जो फेमस एडवर्ड स्पेंसर का जो फेमस वर्क है वो है द फेरी क्वीन, और जॉन ड्राइडन जो है उसका एनस मेरेबिट्स और Milton की पैराडाइज लॉस्ट, ये इस एपिक पोएट्री के बहुत ज़्यादा फेमस जो हैं वो एपिक पोएट्रीज़ हैं। तो आज की इस आज की इस जो वीडियो है इसके अंदर हमने एज ऑफ Puritan age या फिर इसे हम Milton age भी कह सकते हैं, इसे आज हमने डिस्कस किया है। I hope आपको इस वीडियो में, इस लेक्चर में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी, but if you have any confusion और any query regarding this lecture you can comment in comment section box, I will solve your query. तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में हम मेटाफिजिकल पोएट्री और पोएट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।